Welcome जय हिंद डिफेंस एस्पिरेंट्स। आज की इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं कि nda 2 2021 exam के तहत जिन 19 गर्ल्स ने National Defence Academy Khadakwasla Pune को ज्वाइन करना है, आखिर वो किस squadron में रहने वाली है? क्या उनका squadron Sierra होने वाला है या फिर कुछ और? आइए जानते हैं आज की इस video में। Video जानने के बाद में मैं जानना चाहती हूँ आप सभी के विचार इस डिसीजन को लेके जो कि इस बार किया गया है फॉर द girls entry. आपको बता दें, वर्तमान समय में National Defence Academy में टोटल 18 squadron स्थापित हैं और जब National Defence Academy में फीमेल एंट्री को लेकर honourable Supreme Court of India ने अपना डिसीजन पर मोहर लगा दिया, तब उस दौरान Sierra Squadron को चर्चा में लाया गया कि इसे फीमेल squadron के नाम से स्थापित किया जाए, लेकिन चर्चा में आते ही इसे सून रोक दिया गया था। एक्चुअली जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने यूपीएससी को ये जजमेंट पास किया, तब यूपीएससी ने nda 2 2021 का नोटिफिकेशन females के लिए जारी कर दिया। आपको बता दें, साथ ही साथ females के लिए जो अदर एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज थे वो तो मेल्स के कंपैरिजन में सेम ही रखे गए थे, लेकिन कुछ स्पेसिफिक जैसे हेल्थ व physical standards, infrastructure for females at NDA, कितने स्ट्रेंथ इनटेक होगा, नेचर ऑफ ट्रेनिंग क्या होगी, मेडिकल स्टैंडर्ड्स क्या होंगे, ये सभी चीज़ें मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को डिसाइड करने के लिए छोड़ दी गई थी, जिसका डिसीजन लेने के बाद में एक फाइनल नोटिफिकेशन हमारे सामने आ चुका था। उस दौरान चर्चा का विषय बहुत सारे एस्पेक्ट्स थे, जैसे यदि महिलाएं National Defence Academy में ट्रेनिंग के लिए जाएंगी तो उनके लिए स्पेशल फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि रेसिडेंशियल क्वार्टर्स होने चाहिए, स्ट्रिक्ट फिजिकल सेपरेशन होना चाहिए जिसमें फीमेल कैंडिडेट्स के लिए separate bathroom cubicles, swimming pools, equitation, game, sports की फैसिलिटीज होनी चाहिए। जैसे कि आप सबको पता है कि टोटल 19 गर्ल्स यूपीएससी NDA को ज्वाइन करने वाली हैं इस पूरे एग्जामिनेशन को क्लियर करने के बाद में। तो इस वर्ष भी जब टोटल 19 गर्ल्स का पहला batch National Defence Academy की पावन भूमि पर कदम रखेगा, उसमें से 10 महिलाएं इंडियन आर्मी के लिए ट्रेन की जाएंगी, 6 इंडियन एयरफोर्स के लिए व रिमेनिंग 3 महिलाएं इंडियन नेवी के लिए ट्रेन की जाएंगी। सो, इस दौरान यदि बात की जाए तो टोटल 18 ही squadrons हैं National Defence Academy में, और ये भी साफ-साफ अभी के लिए मना कर दिया गया है कि Sierra Squadron अभी नहीं आ सकता है वास्तविकता में। सो, अब फाइनली डिसाइड क्या हुआ है, आइए उसके बारे में जानते हैं। अब ये डिसीजन लिया गया है कि जितने भी females हैं, जो 19 females ज्वाइन करने वाली हैं National Defence Academy को, उन्हें एग्जिस्टिंग squadrons में ही मर्ज कर दिया जाएगा। यानी टोटल 18 squadrons जो इस समय अवेलेबल हैं उन्हीं में ही उन females को मर्ज कर दिया जाएगा। इससे होगा क्या? बेसिकली इससे बेटर इंटीग्रेशन होगा और साथ ही साथ में जेंडर बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन को भी ख़त्म किया जाएगा।
आपको बता दें उन महिलाओं की भी ट्रेनिंग और एजुकेशन सेम होगी और अपने मेल जो काउंटर पार्ट्स हैं, मेल कैडेट्स हैं, उनके साथ ही कराई जाएगी। आपको बता दें कुछ स्पेसिफिक चेंजेस होंगे डेफिनेटली, जैसे कि पीटी मास्टर व ड्रिल मास्टर जो हैं उन्हें स्पेशल ट्रेनिंग रिसीव कराई जाएगी ओटीए चेन्नई के ट्रेनर से कि कैसे विमेंस को ट्रेन किया जाता है, जो विमेंस को विमेंस के हिसाब से ही ट्रेन करेंगे। वुमेन ऑफिसर, ए वुमेन डॉक्टर भी अवेलेबल होंगे अकेडमी में, जहां उन्हें सेपरेट इंक्लोजर्स, वॉशरूम्स और रूम्स की फैसिलिटीज़ भी दी जाएंगी। Sierra Squadron की अब बात की जाए तो भाई ये चर्चा में आया तो अब होगा क्या? आपको बता दें Sierra Squadron को ऑपरेशनल करने में अभी लगभग तीन साल का समय लगेगा। जी हाँ, सो अभी के लिए इसी वजह से ये डिसीजन लिया गया कि फीमेल्स को मेल squadrons में मर्ज कर दिया जाए, जहां पे बेसिकली पीटी व ड्रिल मास्टर्स उनके हिसाब से उन्हें ट्रेनिंग देंगे। साथ ही साथ में फीमेल ऑफिसर्स, डॉक्टर्स और, अ, रूम फैसिलिटीज़ जो फीमेल्स के लिए प्रोवाइड की गई हैं, ये हेल्प करेगा और साथ ही साथ में जेंडर सेंसिटाइजेशन में भी हेल्प करने वाला है। आपको बता दें को जेंडर squadron से अब बेसिकली फ़ायदा क्या होने वाला है, इससे जेंडर बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन में हेल्प मिलेगी और साथ ही साथ में टीम बिल्डिंग को सपोर्ट करेगा। हो सकता था कि अगर एकदम से ही महिलाओं के लिए सेपरेट squadrons होता तो वहाँ मेल फीमेल होने लगता, बट अब यहाँ पे बेसिकली को जेंडर squadron होगा तो सपोर्टिव होंगे मेल कैंडिडेट्स और फीमेल कैंडिडेट्स एक दूसरे के प्रति, और साथ ही साथ में कैडेट कॉपरेशन से एक बहुत ही अच्छा, अ, जो है हमें टीम, अ, यू नो एफर्ट्स का एक नज़ारा देखने को मिलेगा। आपको बता दें फीमेल और मेल squadrons को अभी सेम करने का जो पूरा रीज़न रहा है वो यही है कि जेंडर बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म कर दिया जाए अकेडमी से। इन कंक्लूजन अब यही कहना चाहेंगे कि जो honourable Supreme Court of India है उन्होंने जब डिसीजन पास किया National Defence Academy को फीमेल्स भी ज्वाइन कर सकती हैं, इसमें जो हज़ारों महिलाएं हैं जो अपने इस ड्रीम को अचीव करना चाहती हैं उनके सपने कहीं ना कहीं साकार होते दिखाई दे रहे हैं। साथ ही साथ में हमें ये भी उम्मीद है श्योरली इस तरीके के चेंजेस इंडिया के डिफेंस सिस्टम में बहुत ही ज़्यादा चेंजेस और यू नो मॉडर्नाइजेशन के साथ साथ में अब बिल्डिंग में हेल्प करेंगे। और ये भी उम्मीद है कि आने वाले दिनों में उन्नीस ही नहीं उन्नीस से ज़्यादा वैकेंसीज National Defence Academy के लिए महिलाओं के लिए रिलीज कर दी जाएंगी, ताकि महिलाएं भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें देश की सुरक्षा में और अपने सपनों को साकार करें। इसी के साथ में होप आज की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। थैंक यू, जय हिंद।